गुड मॉर्निंग प्यारे बच्चों। प्यारे बच्चों, एक्सरसाइज 12.1 ले रहे हैं। चैप्टर 12 का जो आपका हेडिंग ये है, जिसका टॉपिक है HERON'S FORMULA। तो बच्चों, HERON'S FORMULA कहाँ पर यूज़ होता है? जहाँ पर अगर हमको परपेंडिकुलर नहीं दिया हो। जैसे अभी तक जनरली हम फार्मूला जो जानते थे हाफ बेस इंटू हाइट जानते थे, है ना, और इक्विलेटरल ट्राइंगल। तो इक्विलेटरल ट्राइंगल का जो फार्मूला डेराइव किया है हमने वो HERON'S फार्मूले से किया है। तो HERON'S FORMULA कहाँ पर यूज़ होता है? जब थ्री साइड्स दे रखी हो और आपको परपेंडिकुलर मालूम नहीं हो तो हम HERON'S FORMULA यूज़ करेंगे बच्चों। तो आइए सबसे पहले हम इस क्वेश्चन को पढ़ लेते हैं, फिर मैं आपको डिटेल बताता हूँ कैसे क्वेश्चन को सॉल्व करना है और HERON'S FORMULA कैसा है और क्या यूज़ है उसका, ये भी मैं आपको बता रहा हूँ। A traffic signal board indicating school ahead is an equilateral triangle with side A. यानी आपने देखा होगा रोड पे ऐसे साइन बोर्ड लगे रहते हैं, है ना, जो सिग्नल बोर्ड बोलते हैं जिन्हें। तो जैसे यहाँ पर आपने देखा होगा रोड पे थोड़ा सा बैरियर टाइप का लगा रहता है, जिससे स्पीड कम हो जाए आपकी, कि बच्चे आते हैं यहाँ पर। तो इस प्रकार का एक बोर्ड लगा है जिसका शेप है इक्विलेटरल ट्रायंगल और जिसकी साइड ए दी हुई है आपको, और उसके ऊपर स्कूल अहेड लिखा है, तो ताकि जो भी गाड़ी वाले हैं वो अपनी गाड़ी धीमी कर ले, बच्चे आते जाते हैं ना। तो ये सिग्नल बोर्ड है। अब आगे क्या कहा है, find the area of the signal board using HERON'S FORMULA। देखिए using HERON'S FORMULA if its perimeter is 180। आपको इसमें पेरीमीटर 180 दिया है। पेरीमीटर क्या होता है? तीनों भुजाओं का सम होता है। ये 180 दिया है और साइड दे रखी थी यहाँ ऊपर कि इक्विलेटरल की साइड की जो मेजरमेंट है वो ए दे हुई है हमको, है ना। तो ए का वैल्यू निकालना पड़ेगा किससे, जो पेरीमीटर दिया है इससे हम ए का वैल्यू निकाल लेंगे। तो what will be the area of signal board. तो यहाँ पर परपेंडिकुलर मालूम नहीं है, तो हमारा जो जनरल फार्मूला है वो हाफ बेस इंटू हाइट वो नहीं लग पाएगा बच्चों यहाँ पे। तो जब तीनों भुजाएँ मालूम है और परपेंडिकुलर मालूम नहीं है तो हम HERON'S FORMULA यूज़ करते हैं। HERON'S FORMULA क्या होता है वो मैं आपको बता देता हूँ पहले। तो HERON'S फार्मूले में सबसे पहले हम जो पेरीमीटर होता है, पेरीमीटर किसे कहते हैं बच्चों, ये तीनों भुजाओं का सम, उसका हाफ निकालते हैं, उसको हम सेमी पेरीमीटर बोलते हैं। यानी इन तीनों भुजाओं का सम यानी A plus A plus A by two मतलब थ्री ए बाई टू, है ना। तो ये हाफ पेरीमीटर आ गया इसका, यानी इन तीनों भुजाओं का आधा आ गया, ठीक है ना। तीनों भुजाओं का जो पेरीमीटर है उसका हाफ, यानी इसको सेमी पेरीमीटर कहते हैं, ठीक है ना। पेरीमीटर के हाफ को एस से डिनोट करेंगे हम। और हीरोन्स ने जो फार्मूला दिया था, वो क्या दिया है बच्चों कि किसी भी ट्राइंगल का एरिया निकालना है तो ये सेमी पेरीमीटर जो एस निकाला है ना तो S multiply S minus A यानी फ़र्स्ट साइड, अभी तो तीनों साइड इक्वल है, अगर ये अलग अलग साइड, इसको हम जनरली ए बोल देंगे, इसको हम बी ले लेंगे, इसको हम सी ले लेंगे। तो एक बार पेरीमीटर में से एक भुजा माइनस करना है ए, फिर दूसरी बार बी भुजा माइनस करना है, तीसरी बार सी भुजा माइनस करना है। अगर अलग अलग दी हुई तो अलग अलग माइनस करेंगे, सेम दी हुई तो ए सब जगह ए माइनस हो जाएगी, यानी ए की जगह ए, बी की जगह भी ए हो जाएगा, सी की जगह भी ए हो जाएगा। लेकिन अब सबसे पहले हमको दिया क्या है, पेरीमीटर दिया है 180 सेंटीमीटर बच्चों। तो पेरीमीटर क्या होता है बच्चों, पेरीमीटर होता है तीनों भुजाओं का सम, यानी A plus A plus A is equal to 180। तो कितना आ गया बच्चों यहाँ से, दिस इम्प्लाइज आपको मिल गया three A is equal to one eighty. तो यहाँ से ए इज इक्वल टू कितना हो गया, one eighty by three. One eighty by three means A is equal to आपको पास आ गया ए बराबर सिक्सटी। ठीक है बच्चों, तो यहाँ से आपको ये साइड मालूम हो गई ए। तो इसका मतलब आपका सेमी पेरीमीटर एस क्या हो जाएगा, सो दिस इम्प्लाई यहाँ से एस हो जाएगा बच्चों। एस का वैल्यू कितना हो जाएगा बच्चों, थ्री इंटू ए की जगह लिख देंगे सिक्सटी, है ना, हमने निकाला ना three A by two by two. तो यहाँ से कितना हो जाएगा, टू से इसको कैंसिल कर दिया सिक्सटी को हमने, तो क्या आ गया थर्टी। तो ये हो गया थ्री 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 ज़ा नाइन मतलब नाइन्टी, यानी एस का वैल्यू आपको नाइन्टी मिल गया बच्चों। आपको एस मालूम हो गया और ए मालूम हो गया। अब हम HERON'S FORMULA अप्लाई कर रहे हैं बच्चों। तो HERON'S FORMULA है ना, एरिया ऑफ ट्राइंगल निकालने का बोला है ना, find the area of sign board, sign board triangle shape में बच्चों। तो एरिया ऑफ ट्राइंगल निकाल रहे हैं, तो area of triangle A B C मतलब वो सिग्नल बोर्ड जो है उसका एरिया निकाल रहे हैं। तो यहाँ पर स्क्वायर रूट में एस का मान रखेंगे। सबसे पहले एस का मान आया 90 बच्चों, ठीक है ना, एस का मान 90। फिर लिखेंगे एस माइनस एस मतलब 90 बच्चों, 90 एस माइनस ए, ए मतलब है 60, फिर 90 minus S minus B B भी कितना हो जाएगा बच्चों? तीनों भुजाएँ कितनी हो गई इसकी? ये भी 60 हो गई, क्योंकि तीनों भुजाएँ इक्विलेटरल ट्राइंगल है ना बच्चों? तीनों भुजाएँ 60 हो जाएगी तो तीनों भुजाएँ 60 60 रख देंगे हम यहाँ पर। तो यहाँ से 90 माइनस सिक्सटी बी की जगह, फिर 90 माइनस सी मतलब ये एस माइनस सी मतलब 90 माइनस सी की जगह हो जाएगा, ये भी 60 तीनों जगह 60 माइनस करना है। तो बहुत आसान क्वेश्चन है बच्चों HERON'S FORMULA के, आपको अभी एक बार प्रैक्टिस हो जाएगी तो आप कहेंगे सर बहुत अच्छे सवाल है। अब देखिए 90 में से 60 गया 30, यहाँ भी 30 और यहाँ पर भी 30। अब देखिए बच्चों इस क्वेश्चन को हम थोड़ा सा बड़ा भी कर सकते हैं और थोड़ा अगर आप स्मार्ट लर्निंग करेंगे तो इसको छोटा भी करके लिख सकते हैं। तो स्क्वायर रूट में से कौन बाहर निकल सकते हैं? जब पेयर हो सेम संख्याओं के तो वो बाहर नहीं, तो ये 30 में से एक 30 बाहर आ जाएगा। क्या इसको भी 30 के रूप में लिख सकते हैं 90 को? तो यस, हम लिख सकते हैं 90 को 30 के रूप में। तो कैसे देखिए बच्चों, इस 90 को लिखेंगे 3 इंटू थर्टी, तो ये 90 हो गया, ये 30 बचा हुआ है और ये दो थर्टी पहले से आपके पास। तो देखिए एक पेयर ये बन गया, एक पेयर ये बन गया, तो आपको क्या जल्दी हो जाएगा सवाल। तो यहाँ से इसमें से एक थर्टी बाहर आ गया बच्चों, इधर से दूसरा थर्टी बाहर आ गया, तो अंदर क्या बचा, 3 बचा। इसको सॉल्व किया तो 900 अंडर रूट थ्री है ना। तो आपको जो पूछा था क्वेश्चन में, क्वेश्चन में क्या पूछा है बच्चों आपको कि if its perimeter is 180 centimeter, what will be the area of signal board। और पेरीमीटर सेंटीमीटर में दिया है तो इसका जो एरिया आएगा वो आया आपका 900 अंडर रूट थ्री। और इसके आगे क्या लिख देंगे हम, यूनिट क्या लिखेंगे प्यारे बच्चों, सेंटीमीटर स्क्वायर। एरिया की यूनिट सेंटीमीटर होती है ना, तो लास्ट में आप चाहें तो आप आंसर लिख दीजिए थस, है ना। क्या पूछा था, area of, area of the signal board is कितना हो गया बच्चों, यहाँ पर लिख देंगे हम 900 अंडर रूट थ्री सेंटीमीटर स्क्वायर। एक बार और मैं इसको रिवाइज कर देता हूँ बच्चों। देखिए यहाँ पर उसने कहा एक इक्विलेटरल ट्राइंगल है, इक्विलेटरल ट्राइंगल यानी तीनों भुजाएँ इक्वल होती है बच्चों।
ठीक है ना, तीनों भुजाएँ इक्वल है और इसका पेरीमीटर दिया है कितना? 180 तो पेरीमीटर दिया तो साइड निकाल लेंगे। तो पेरीमीटर से हमने साइड निकाली तो 60 60 आ गई, यहाँ तक हम पहुँच गए। अब पेरीमीटर मालूम था तो साइड निकाल ली, अब आपको एरिया निकालना है। तो एरिया के लिए HERON'S FORMULA से सेमी पेरीमीटर एस निकालते हैं। एस क्या होता है? तीनों भुजाओं का सम करके टू से डिवाइड कर देते हैं। अगर तीनों भुजाएँ ए है तो थ्री ए बाई टू हो गया और ए का वैल्यू सिक्सटी आया तो यहाँ सिक्सटी रख देंगे और इसको सॉल्व करेंगे तो एस का वैल्यू हमारे पास नाइन्टी आ गया बच्चों ये, ठीक है ना, नाइन्टी आ गया। तो एस मालूम हो गया और ए मालूम हो गया, यानी तीनों भुजाएँ ए ही है हमारे पास, ए बी, ए का मान भी सिक्सटी, बी का मान भी सिक्सटी और सी का मान भी सिक्सटी है। तो इस फार्मूले में एस की जगह तो नाइन्टी रख देंगे और ए बी सी की जगह सिक्सटी रख देंगे। तो यहाँ से इस प्रकार, और इसको सॉल्व किया तो ये पेयर बन गए हमारे थर्टी थर्टी के दो और थ्री अंदर रह जाएगा, तो nine hundred root three centimetre square आपका रिक्वायर्ड आंसर है बच्चों। ओके, थैंक यू। प्यारे बच्चों, एक्सरसाइज 12.1 का क्वेश्चन नंबर सेकंड ले रहे हैं। बहुत अच्छा क्वेश्चन है। हमने इसको अपने जब आवागमन करते या हम कहीं आते जाते हैं तो ये फ्लाई ओवर आपने देखे होंगे, है ना, तो उसी से रिलेटेड क्वेश्चन यहाँ पर दिया है। अच्छा क्वेश्चन है, देखिए क्या कहा है। The triangular side walls of a flyover have been used for advertisements, है ना। उसने कहा है एक ये फ्लाई ओवर दिया हुआ है जिसमें इसकी जो, यानी इसमें ऊपर से भी गाड़ियाँ जाती है और इसके नीचे से भी गाड़ी निकलती है ना, ये फ्लाई ओवर बनाया हुआ है। तो ये जो साइड में दोनों तरफ ट्रायंगुलर शेप में उसकी दीवार बनी हुई है और इस दीवार पर अलग-अलग कंपनियों को एडवर्टाइजमेंट के लिए यहाँ पर ये किराए पे दे दिया गया है, ठीक है ना। ये दीवार किराए पे दे दी गई है, अलग-अलग, कोई साल भर के लिए देते हैं, कोई पाँच साल के लिए, कोई दो महीने के लिए, अलग-अलग समय के लिए। तो यहाँ पर क्या कहा है देखिए, the sides of the walls are 122 metre, 22 metre और 120 मीटर, ये इसकी साइड्स दे रखी है आपको इस ट्रायंगल की, है ना। The advertisement yield and earning of rupees five thousand per metre square per year, यानी एक साल के लिए अगर इस ट्रायंगल की जो दीवार है इसको किराए पर देते हैं तो जो रेट है उसका एक मीटर स्क्वायर का जो रुपया लगेगा यानी पैसा लगेगा उसको फाइव थाउजेंड वन ईयर का चार्ज होगा। वन ईयर का एक मीटर का चार्ज कितना है, फाइव थाउजेंड रुपीज़। एक company hired one of its wall, यानी इधर इसकी दोनों तरफ वाल थी तो उसने एक वाल को हायर किया यानी किराए पर लिया है।
फॉर थ्री मंथ, तीन महीने के लिए लिया, पूरा साल भर के लिए नहीं लिया। एक वन ईयर में कितने ट्वेल्व मंथ होते हैं, तो उसने थ्री मंथ के लिए ही हायर किया है। ठीक है बच्चों, तो how much rent did it pay, तो कितना किराया होगा। तो सबसे पहले तो कितना एरिया, एक मीटर का जो रेट है वो फाइव थाउजेंड है, तो जितना मीटर स्क्वायर होगा उसमें फाइव थाउजेंड का मल्टीप्लाई, तो एरिया निकालना पड़ेगा हीरोन्स फार्मूले से। एरिया जितना आएगा उसमें फाइव थाउजेंड का मल्टीप्लाई कर देंगे बच्चे, तो ये ट्वेल्व मंथ का अमाउंट आ जाएगा। हमको थ्री मंथ का चाहिए तो उसमें उसको सॉल्व करके हम थ्री मंथ का रेंट निकाल लेंगे, तो हमारा आंसर आ जाएगा बच्चों। तो चलिए इसको सॉल्व करके देखते हैं बच्चों। तो बच्चों देखिए, इसको सॉल्व कर रहे हैं तो आपको दिया हुआ है एक ट्रायंगल शेप में जो फ्लाईओवर की जो वॉल है वो एक ट्रायंगुलर शेप में दी हुई है, जिसको हमने एक ट्रायंगल शेप बनाकर यहाँ पर शो किया है। तो इसमें अलग अलग साइज 122 मीटर, 120 मीटर और 22 सेंटीमीटर दी हुई है। ठीक है, तो यहाँ पर हीरोन्स फार्मूला यूज़ करने का बोला हमें। तो हीरोन्स फार्मूले के अनुसार क्या निकालना पड़ेगा हमको, सेमी पेरीमीटर एस निकालना होगा। तो एस क्या होता है, तीनों साइड्स का सम करके टू से डिवाइड कर देंगे, यानी पेरीमीटर का हाफ। तो पेरीमीटर क्या हुआ, तीनों साइड्स का सम बच्चों। तो आपने साइड्स क्या लिख लिए बच्चों, one twenty two plus twenty two plus one twenty by two, इन तीनों का सम कर रहे हैं बच्चों। तो इन तीनों का सम किया तो हमारे पास मिला है, इन तीनों को ऐड कर रहे हैं तो टू सिक्सटी फोर आ रहा है बच्चों हमारे पास। कितना आ रहा है, टू, आप कर, आप साइड में करके देख लेना है, है ना। तो टू सिक्सटी फोर आया और इसको भी टू से डिवाइड किया हमने तो आपको मिला वन थर्टी टू मीटर, है ना। टू से डिवाइड कर रहे हैं तो वन थर्टी टू मीटर, यानी एस आ गया, ये एस का वैल्यू वन थर्टी टू मीटर। ठीक है बच्चों, अब हीरोन्स फार्मूले के अकॉर्डिंग जो फार्मूला है S, S minus A, S minus B, S minus C, और ये सब स्क्वायर रूट के अंदर है बच्चों। तो नेक्स्ट हम सॉल्व करेंगे तो फिर क्या करेंगे, अब स्क्वायर रूट लगाया आपने और एस का वैल्यू कितना है 132, फिर यहाँ लिखेंगे 132 माइनस वन ए का वैल्यू हमने लिख दिया 122, फिर एस का वैल्यू 132 माइनस बी का वैल्यू लिखा 22, फिर एस का वैल्यू है 132 माइनस सी जो है आपको कितना है 120। ठीक है बच्चों, अब इसको हम सब्ट्रैक्ट करके सॉल्व करते हैं।
तो देखिए बच्चों, यहाँ 132 में से 122 माइनस क्या 10 बचा, यहाँ 22 माइनस किया तो 110 और यहाँ 120 माइनस किया तो 11। अब देखिए, चाहे तो हम इसको छोटे छोटे फैक्टर कर सकते हैं, लेकिन आपको थोड़ा सा स्मार्ट बनना है बच्चों। तो स्मार्ट बनने के लिए क्या करना चाहिए कि हम बड़े फैक्टर कर ले तो हमको आसानी से जल्दी हो जाएगा। तो 132 को 10 या 11 के रूप में लिख सकते हैं, तो क्या लिख सकते हैं, तो 132 को 12 इंटू इलेवन या 11 इंटू ट्वेल्व लिखते हैं तो हमारा 132 आ जाएगा। इसको 10 ऐसा ही रहने दीजिए, इसको भी 10 इंटू इलेवन लिख सकते हैं 110 को हम, है ना। तो ये हमारा देखिए 132 को ये दोनों से 132 आ गया, ये इलेवन टेन जा 110 और ये इलेवन, इससे क्या हमारे पेयर बन गए। जैसे देखो ये दोनों पेयर बन गए बच्चों, ये दोनों पेयर बन गए आपके, ठीक है बच्चों। और यहाँ पर यहाँ 12 बच रहा है बच्चों, सॉरी, यहाँ पर 132 में से 120 माइनस किया तो 12 बचा, तो पेयर आपका क्या बनेगा देखिए अब यहाँ से 11 का एक पेयर बन गया बच्चों ये वाला, 12 का दूसरा पेयर बन गया और 10 का तीसरा पेयर बन गया, यानी सारे बाहर आ गए बच्चों। तो 11 दो बार हो गया बच्चों, तो एक 11 बाहर आ गया, 12 भी टू टाइम्स हो गया तो 12 बाहर आ गया, 10 भी टू टाइम्स हो गया तो 10 बाहर हो गया, रूट के अंदर कुछ नहीं है ना, 1 बचा, इसका मतलब ये 1 हो जाएगा। तो आपका जो आंसर है इसको सॉल्व कर रहे हैं हम, इन तीनों का मल्टीप्लाई करा, eleven into one twenty twelve into ten, ठीक है बच्चों, ये 120 हो जाएगा। तो इसको सॉल्व कर रहे हैं तो हमारा आंसर आ रहा है 1320, है ना। इलेवन ट्वेल्व जा ये one thirty two into ten यानी तेरह सौ बीस आ गया। यूनिट आपको मीटर में दे रखी तो मीटर स्क्वायर लगा दें। तो ये क्या आ गया बच्चों, एरिया आ गया इस पूरे का, पूरा यानी इस ट्राइंगल पूरे का एरिया कितना आ गया, 1320 मीटर स्क्वायर। अब क्वेश्चन में कहा है कि एक मीटर स्क्वायर का वन ईयर का चार्ज कितना लग रहा है, एक मीटर स्क्वायर का बच्चों ये 1320 आ गया बच्चों, ठीक है ना। तो वन मीटर ये टोटल एरिया है, वन मीटर स्क्वायर का जो चार्ज है बच्चों वो 5000, तो 1320 मीटर स्क्वायर का चार्ज कितना होगा, तो इसमें 5000 का मल्टीप्लाई कर देंगे हम। देखिए बच्चों, अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन हमको दिया है रेंट फॉर वन ईयर, एक साल का जो किराया है वो एक मीटर का पाँच हज़ार रुपये लग रहा है, तो 1320 मीटर का 1320 इसमें 5000 में मल्टीप्लाई कर देंगे तो ये वन ईयर का चार्ज आ गया पूरा। इसको मल्टीप्लाई करने की जरूरत नहीं, आप अभी एज इट इज़ लिखा रहने दीजिए, है ना। तो रेंट फॉर वन मंथ, तो ये ट्वेल्व मंथ का चार्ज है, तो वन मंथ का चार्ज क्या होगा, ट्वेल्व से डिवाइड कर देंगे तो वन मंथ का चार्ज आ गया। हमको पूछ रहा है थ्री मंथ का, सो Therefore rent for three month of the given wall है ना? तो थ्री मंथ का तो थ्री का मल्टीप्लाई हो जाएगा बच्चों इसमें। तो ये हो गया five thousand into one three two zero upon twelve. अब इसको सॉल्व कर लेंगे, थ्री से ट्वेल्व को कैंसिल करके इसको पूरा सॉल्व कर लेते हैं बच्चों हम लोग। तो बच्चों इसको हमने सॉल्व किया तो ये आ गया sixteen lakh fifty thousand rupees, है ना। थ्री मंथ का ये चार्ज हुआ उस कंपनी का जिसने उस वाल को हायर किया, है ना। ये साइड में आप रफ में सॉल्व कर लेना, आपका आंसर यही आएगा, ठीक है ना। एक बार और।